Hello friends, welcome back to our channel HelloFriendTV. दोस्तों, मार्केट में आज के टाइम पे काफ़ी कंपनीज़ के अलग-अलग घी आ गए हैं और सभी कंपनीज़ ये दावा करती है कि उन कंपनी का घी शुद्ध है, लेकिन मोस्टली जो कंपनीज़ हैं उनका घी शुद्ध नहीं होता है और ऐसे मिलावट वाले घी खाने से हमें काफ़ी सारी बीमारियां हो जाती हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप घर बैठे आप कैसे प्योरिटी टेस्ट कर सकते हैं, जो भी आप मार्केट से घी लाते हैं उसका प्योरिटी चेक कर सकते हैं। और साथ में हम आपको बताएंगे कि मार्केट में जो अलग-अलग ब्रांड्स अवेलेबल हैं उन ब्रांड में से सबसे अच्छा घी कौन सा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहली बात जो आपको समझनी चाहिए वो ये है कि घी में किस तरह की मिलावट होती है। सबसे जो बड़ी मिलावट घी में होती है वो होती है वनस्पति की, जो आपने मार्केट में सुना भी होगा, एक डालडा घी आता है। डालडा ghee Pure घी नहीं होता है, डालडा घी वेजिटेबल ऑयल से बनाया जाता है, जो वनस्पति घी भी जिसको हम बोलते हैं। ये घी आपकी सेहत के लिए बिल्कुल फ़ायदेमंद नहीं होता है क्योंकि इसके अंदर सैचुरेटेड फैट्स होता है, ट्रांस फैट होता है, जो आपकी सेहत के लिए काफ़ी नुकसानदायक होता है। तो हमेशा आपको cow ghee परचेज करना चाहिए मार्केट से। बफेलो घी भी मार्केट में आता है, लेकिन जो सबसे हमारी बॉडी के लिए हेल्दी घी होता है वो cow ghee होता है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें मिलावट किस तरह की होती है। तो जो घी में मिलावट होती है वो वनस्पति, वेजिटेबल ऑयल या स्टार्च की मिलावट होती है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको टेस्ट कैसे करने हैं। घर में ही आप ये टेस्ट कर सकते हैं और अपने घी का पता लगा सकते हैं कि वो प्योर है या नहीं। जो सबसे पहला और सिंपल टेस्ट है वो ये है कि आप एक चम्मच घी लीजिए और उसको गैस पे हीट कीजिए। अगर वो इमीडिएटली जल्दी से मेल्ट हो जाता है और उसका कलर डार्क ब्राउनिश हो जाता है तो उसका मतलब वो प्योर घी है। लेकिन अगर वो मेल्ट होने में टाइम लगाता है और उसका जो कलर है वो लाइट येलो हो जाता है तो इसका मतलब उसमें कुछ ना कुछ मिलावट की गई है। जो दूसरा तरीका है घी में मिलावट चेक करने का वो ये है, सबसे पहले आप घी को अच्छी तरह मेल्ट कर लीजिए और उसको एक ट्रांसपेरेंट ग्लास जार में डाल दीजिए और उसको फ्रीजर में रख दीजिए। जब वो पूरी तरह फ्रीजर में जम जाएगा तब उसको बाहर निकालिए और ध्यान से देखिए, अगर उसमें सेपरेट लेयर्स दिखाई देते हैं आपको तो इसका मतलब उसके अंदर कोई ना कोई अदर ऑयल डाला गया है जिसकी वजह से वो सेपरेट लेयर बन गई है ऑयल की। और अगर आपको दिखता है कि कोई भी सेपरेट लेयर नहीं है तो इसका मतलब वो प्योर घी है। जो तीसरा तरीका है घी की प्योरिटी चेक करने का वो ये है, सबसे पहले आप मार्केट से एक आयोडीन सॉल्यूशन ले आइए फिर दो चम्मच मेल्ट घी लीजिए और उसके अंदर थोड़ी सी आयोडीन सॉल्यूशन की ड्रॉप्स डाल दीजिए। अगर उसका कलर पर्पल हो जाता है तो इसका ये मतलब है उसके अंदर स्टार्च डाला गया है जो आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद नहीं होता है। और जो अगला तरीका है ये चेक करने का घी में क्या कोई वेजिटेबल ऑयल डाला गया है या नहीं, तो उसके लिए आप सबसे पहले मेल्टेड घी लीजिए एक ट्रांसपेरेंट बॉटल में, उसके अंदर थोड़ा सा शुगर डालिए और उसका कंटेनर क्लोज कर दीजिए और उसको एक अच्छा सा शेक दीजिए। शेक देने के बाद उसको पाँच मिनट के लिए रख दीजिए। अगर उसके अंदर रेड कलर आ जाता है बॉटम में, इसका ये मतलब है उसके अंदर कोई ना कोई वेजिटेबल ऑयल डाला गया है, मिलावट की गई है और उसके अंदर रेड कलर नहीं आता है तो इसका मतलब ये आपका ghee Pure है। अगला जो तरीका है घी की प्योरिटी चेक करने का वो बहुत ही आसान है। थोड़ा सा घी अपने हाथों में लीजिए और अगर वो अपने आप मेल्ट होना शुरू हो जाता है तो इसका मतलब आपका ghee Pure है, अदरवाइज आपका घी में एडल्ट्रेशन है, कुछ मिलावट है। और जो आखिरी तरीका है बहुत ही आसान है, थोड़ा सा घी अपने हाथों में रब कर लीजिए और इसे सूंघ कर देखिए। अगर कुछ ही देर में इसकी खुशबू आनी बंद हो जाए तो समझ लेना कि ये मिलावटी घी है, क्योंकि घी की खुशबू काफ़ी देर तक रहती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ तरीके जिससे आप घर बैठे ही घी की प्योरिटी टेस्ट कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि आपका ghee Pure है या नहीं। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि इंडियन मार्केट में जो भी cow ghee अवेलेबल है उनमें से सबसे अच्छा ब्रांड कौन सा है। रिसेंटली एक कंज्यूमर वॉइस ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने एक पूरा रिसर्च किया था जिसमें उन्होंने सभी घी की प्योरिटी टेस्ट चेक की थी। मैं उस रिसर्च का आपको पीडीएफ भी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में शेयर कर दूंगा, आप वहां भी जाके देख सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ भी आपको बताना चाहूँगा, उस रिसर्च में जो पाया गया कि जो इंडियन मार्केट में अलग-अलग ब्रांड्स अवेलेबल हैं, उन ब्रांड्स में जो सबसे अच्छा cow ghee है वो है Patanjali का। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, जो टोटल स्कोर था 100, उसमें से Patanjali के 86 स्कोर आए, तो ये टॉप नंबर पे रहा। तो ये नंबर वन प्रोडक्ट है cow ghee का। उसके बाद Gowardhan, फिर क्षीर, फिर अनिक, फिर मदर डेयरी, अमूल और पारस। आप इसका डिटेल्ड रिसर्च आप उस लिंक पे जाके पढ़ सकते हैं। उन्होंने काफ़ी पैरामीटर्स पे इन प्रोडक्ट्स को टेस्ट किया है और एक फाइनल रिजल्ट दिया है जिसमें ये पाया गया कि Patanjali का cow ghee सबसे अच्छा है जो इंडियन मार्केट में अवेलेबल है। तो आप इस प्रोडक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिए और इसका पूरा फ़ायदा उठाइए। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि आप घी का प्योरिटी टेस्ट कैसे कर सकते हैं घर में ही, और साथ में हमने आपको ये भी बताया कि इंडियन मार्केट में जो अलग-अलग घी अवेलेबल है उनमें से सबसे अच्छा घी कौन सा है।
अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को एक थम्स अप दीजिए, लाइक दीजिए और नीचे आपका कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट सेक्शन में जाके हमसे पूछ सकते हैं। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और अपने फैमिली के साथ शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल HelloFriendTV को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.